हेलो स्टूडेंट्स, अध्ययन केंद्र के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का जो क्वेश्चन है हम लोग 4.2 एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन था 11 उसी को देखने वाले हैं। तो आज 11 का फर्स्ट क्वेश्चन जो देखेंगे, इस क्वेश्चन में क्या करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग जैसा कि देख रहे हैं कि 11 का ये वन नंबर क्वेश्चन है, A mine A minus B minus C, two A two A two B, B minus C minus A, two B, two C, two C, C minus A minus B, इसको प्रूफ करके कितना लाना है, A plus B plus C का होल क्यूब आपको प्रूफ करना है। इसमें इतना ध्यान रखना है, by using property of determinant, property use करना है। तो प्रॉपर्टी यूज़ करने के लिए सबसे पहले इस क्वेश्चन में आपको देखना है कि क्या करेंगे, किस तरह से सॉल्व करेंगे, कौन सा प्रॉपर्टी लगाएंगे कि जल्दी से बन जाए। तो सबसे पहले हम इसमें कुछ अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे लिख दे रहे हैं आपको अप्लाई, क्या अप्लाई कर सकते हैं इसमें, तो देखिए आर वन लिखने के लिए तो R one plus R two plus R three. अब यहाँ पे देखेंगे कि आर वन है, ये R one R two R three, अगर सबको हम ऐड कर दें, इसको इसको इसको, तो क्या मिलेगा, तो देखते हैं यहाँ पे ऐड करके। तो अब यहाँ पे देखेंगे कि हम ऐड कर रहे हैं, तो ऐड करने पे क्या मिलेगा, तो जो फर्स्ट में इसको हम पूरा कॉपी कर ले रहे हैं सबसे पहले, तो लिखेंगे A minus B minus C, R two, R two का वैल्यू कितना दिया हुआ है तो टू बी लिख लिए, प्लस क्या लिखेंगे तो प्लस यहाँ पर टू सी लिख लिए जो इसका वैल्यू दिया हुआ था। फिर यहाँ पे देखेंगे इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये टू ए, फिर इसको सेम कॉपी कर देंगे, plus B minus C minus A, फिर यहाँ पे क्या हो गया प्लस टू सी हो गया। फिर यहाँ पे देखिए इसको सेम लिख रहे हैं यहाँ पे two A plus two B, फिर plus C minus A minus B, ये लिख लिए। अब यहाँ पे देखेंगे इसको नीचे वाला सेम कॉपी कर ले रहे हैं, तो यहाँ पे टू बी हो जाएगा, यहाँ पे B minus C minus A, और यहाँ पे हो गया टू बी, और यहाँ पे क्या मिला टू सी, सेम कॉपी कर ले रहे टू सी, और यहाँ पे C minus A minus B. अब यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट स्टेप में कि यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम, कि यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट में इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे हम ए लिख लिए, फिर यहाँ पे देखेंगे टू बी में से बी माइनस करेंगे तो वन बी मिलेगा, तो यहाँ पे बी हो गया, टू सी में से सी माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, सी मिलेगा।
यहाँ पर भी सेम उसी तरह से करते हैं, टू ए ए है तो यहाँ पे क्या मिलेगा, ए मिलेगा। फिर यहाँ पे देखिए बी तो प्लस में तो बी प्लस में मिलेगा, टू सी में से सी यहाँ माइनस हो जाएगा तो यहाँ क्या मिलेगा, सी मिलेगा। सेम यहाँ पे उसी कंडीशन में टू ए माइनस ए करेंगे तो क्या मिलेगा, ए मिलेगा। टू बी में से बी माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, बी, और ये प्लस सी है तो यहाँ पे प्लस सी लिख लिए। फिर नीचे में देखेंगे कि इसको सेम कॉपी कर ले रहे हैं यहाँ पे, ये तो टू बी हो गया और ये B minus C minus A हो गया और ये टू बी हो गया और यहाँ पे ये टू सी हो गया और यहाँ पे ये टू सी हो गया और यहाँ पे C minus A minus B हो गया। इसको सेम कॉपी कर लिए। अब देखिए A B C A B C A B C है तो ए बी सी को हम अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो इसमें हमको क्या मिलेगा, तो अगर यहाँ पे देखते हैं कि A plus B plus C को अगर हम कॉमन ले लिए तो यहाँ पे ऊपर में क्या मिलेगा, वन मिलेगा, ये हो जाएगा टू बी, ये हो जाएगा टू सी, यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ B minus C minus A और यहाँ पे टू सी, फिर यहाँ पे कॉमन हो गया है, यहाँ पे टू बी हो जाएगा और यहाँ C minus A minus B मिलेगा। अब देखिए इतना मिलने के बाद फिर हम यहाँ क्या अप्लाई कर सकते हैं, इसको इससे माइनस कर सकते हैं, इसको इससे माइनस कर सकते हैं, तो यहाँ पे ज़ीरो मिल जाएगा। तो आप जैसे भी यूज़ कर सकते हैं आप कर सकते हैं। हम यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ पे अप्लाई कर दिए। अप्लाई करने के लिए क्या किए हम, सी टू लिखने के लिए तो C two minus C one कर देते हैं। फिर यहाँ पे देखेंगे सी थ्री लिखने के लिए क्या कर दिए, तो सी थ्री लिखने के लिए C three minus C one कर देते हैं। आप लोग जैसे भी है वैसे कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे देखेंगे तो पहला तो कुछ नहीं करना, तो पहला हम सेम कॉपी कर लिए टू बी टू सी। अब यहाँ पे देखेंगे कॉलम टू लिखने के लिए, ये लिखने के लिए इसको इससे वन में से वन यहाँ माइनस करेंगे तो वन माइनस वन, फिर इसको इससे माइनस करना है तो यहाँ पे सेम कॉपी कर लेते हैं B minus C minus A और माइनस क्या हो गया टू बी हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा two C minus two C हो जाएगा। सेम यहाँ पे सी थ्री लिखने के लिए C three minus C one करना है, इसको इससे माइनस करना है तो यहाँ पे लिख लेंगे वन माइनस वन, फिर यहाँ पे लिखेंगे two B minus two B, फिर यहाँ पे C minus A minus B और माइनस क्या कर देंगे टू सी कर देंगे। तो ये इतना कर दिए। अब यहाँ पे इसको तो सेम लिख लिए और जो जो कॉमन हुआ उसको सेम आपको लिखते जाना है ए बी सी। यहाँ पे यहाँ पर भी लिख ले रहे हैं A plus B plus C. तो अब यहाँ पे देखेंगे ये वन मिला और यहाँ पे क्या मिला टू बी और यहाँ पे टू सी, यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे क्या मिलेगा, तो अगर सब में माइनस है तो अगर हम माइनस को कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पे A plus B plus C मिल जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा ज़ीरो हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखेंगे ये तो ज़ीरो हो जाएगा और यहाँ पर भी ये ज़ीरो हो जाएगा, इसमें भी सेम यहाँ टू सी है और यहाँ पे ये सब माइनस में आ जाएगा। अगर माइनस को हम कॉमन कर लेंगे तो A plus B plus C मिलेगा। इस तरह से इतना मिल गया। अब फिर यहाँ पे देखेंगे कि A plus B plus C तो सेम है तो सेम लिख लिए। अब यहाँ पे देखेंगे तो इसमें क्या है, ये और ये दोनों में कॉमन है, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, बाहर ले सकते हैं। तो हम स्क्वायर को क्या कर लिए, तो बाहर ले लिए। अब यहाँ पे क्या मिला, ये तो पहले से जो था उसको पहले से लिख लिए, यहाँ पे A plus B plus C ये लिख लिए। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, वन मिलेगा, ये टू बी हो गया, ये टू सी हो गया, ये बाहर हो गया। तो यहाँ पे माइनस वन, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, ये ज़ीरो, ये माइनस वन हो जाएगा। अब यहाँ पे एक्सपेंड देखिए, एक्सपेंड कर देते हैं, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे देखिए यहाँ पावर वन, यहाँ पावर, तो यहाँ कितना आ जाएगा, A plus B plus C का होल क्यूब मिल गया। अब यहाँ पे देखेंगे वन को एक्सपेंड कर रहे हैं तो वन को एक्सपेंड करेंगे तो वन, ये इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन जा कितना हो जाएगा वन, और जीरो जीरो कितना आ गया ज़ीरो। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ माइनस करेंगे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा वन, ए बी सी का होल क्यूब। देखिए ये आपको प्रूफ करना था, ये प्रूफ हो गया। तो हम लोग को देखेंगे ये प्रूफ करना था, ये प्रूफ हो गया, तो इस क्वेश्चन में ये बन गया। तो क्वेश्चन को आराम से पहले देखें, वीडियो को पूरा देखें। अगर समझ में नहीं आ रहा तो आप कमेंट करें, कहीं पे दिक्कत है तो वहाँ पे आप कमेंट करें, फिर से हम उसको आपको डिस्क्राइब कर देंगे। तो जो भी वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ लाइक और शेयर करें, और चैनल में जो नए हैं सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग आज का जो क्वेश्चन है सेकेंड क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखेंगे सेकेंड क्वेश्चन में क्या प्रूव करना है, तो x plus y plus two z, फिर यहाँ पे जेड जेड है, फिर यहाँ एक्स, ये प्रूव करके आपको इतना लाना है। यहाँ पर भी क्या करना है, यूज़ करना है, क्या चीज़ का प्रॉपर्टी का यूज़ करके ये प्रूव करके आपको इतना लाना है। तो इसमें देखेंगे अब यहाँ पे क्या अप्लाई कर सकते हैं कि हम लोग को ये मिल जाए। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं डायरेक्ट अप्लाई, अप्लाई क्या करेंगे, तो अगर हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि सी वन लिखने के लिए क्या करेंगे, तो C one plus C two plus C three कर देते हैं, तो क्या मिलता है। तो देखिए इसमें क्या मिलता है। तो अब यहाँ पे देखेंगे कि सी वन लिखने के लिए इसमें इसको ऐड करना है, तो यहाँ पे जो पहला उसको सेम कॉपी कर लिए, x plus y plus two z, ये हो गया। फिर सी टू का वैल्यू कितना है, एक्स है, और सी थ्री कितना है, वाई, ये लिख लिए। फिर जो इसको था इसको सेम कॉपी कर लिए एक्स, और ये था इसको सेम कॉपी कर लिए वाई। यहाँ पे जो नीचे में उसको जेड यहाँ पे सेम लिख लिए, इसको सेम कॉपी कर दे रहे हैं Y plus Z plus two X, और यहाँ पे वाई है तो ये वाई लिख लिए, यहाँ पे जेड है तो ये जेड लिख लिए, यहाँ पे एक्स है तो एक्स लिख लिए, और यहाँ पे Z plus X plus two Y ये लिख लिए इतना। अब देखेंगे कि इसमें तो ये, ये तो पहला हम लोग का मिल गया। फिर अगर इसमें भी ऐड कर दे सबको तो यहाँ पे देखेंगे ये तो सेम कॉपी कर लिए, तो यहाँ पे ये तो जेड है और इसको सबको ऐड कर देते हैं, तो यहाँ पे कितना मिलेगा, ये जेड तो है। अब यहाँ पे देखेंगे ये टू एक्स यहाँ पे लिख लिए प्लस जेड अपने पास में है। फिर यहाँ पे देखेंगे ये वाई और यहाँ ये जेड और ये जेड, तो यहाँ पर फिर से लिख लेते हैं प्लस जेड, और कितना हो गया ये वाई वाई कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख लिए वाई प्लस वाई। सेम यहाँ नीचे में भी एक्स लिख लिए, यहाँ जेड है तो जेड, यहाँ एक्स है एक्स और प्लस इसको लिख लिए A Z X plus two Y, ये लिख लिए। अब यहाँ पे देखेंगे एक्स और एक्स दो जगह है, वाई वाई दो जगह है, टू जेड है, यहाँ पर टू एक्स है, ये टू है सब में, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं यहाँ पे two X plus Y plus Z, यहाँ पर भी two X plus Y plus Z, और यहाँ पर भी लिख सकते हैं two X plus Y plus Z, ये लिख लिए इतना। अब इधर जो सेम है उसको सेम लिख लेते हैं, तो यहाँ पे लिख लिए इतना, और ये Y Y Z plus X plus two Y. यहाँ पे कुछ नहीं किए हैं। देखिए सी वन लिखने के लिए C one plus C two plus C three, मतलब ये C one C two C three, यहाँ पे तीनों को क्या कर दिया गया, ऐड कर दिया गया। अब देखेंगे तीनों में कॉमन है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, बाहर कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे ये बाहर हो गया two X plus Y plus Z, इसको बाहर कर दिए तो यहाँ क्या मिलेगा, वन वन वन, यहाँ एक्स, यहाँ Y plus Z plus two X, और यहाँ एक्स मिलेगा, यहाँ वाई, यहाँ पे वाई, और यहाँ पे मिलेगा Z plus X plus two Y, इतना मिल गया। तो अब यहाँ पे देखेंगे इसमें फिर क्या अप्लाई कर सकते हैं, तो फिर यहाँ पे देखेंगे हम कि अगर यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं are to लिखने के लिए R two minus R one और आर थ्री लिखने के लिए R three minus R one करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे are to, तो हम लोग इसको तो सेम कॉपी कर देते हैं वन तो यहाँ पे देखेंगे ये जो ऊपर में है उसको इधर तो जो है उसको सेम लिख लिए, x plus y plus z ये लिख लिए। अब यहाँ पे देखेंगे आर वन को आपको कुछ नहीं करना है, तो यहाँ पे one x y R two में आर, तो यहाँ पे लिखेंगे वन माइनस वन, और यहाँ पे क्या करना है, इसको इससे माइनस करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे y plus z plus two x और माइनस एक्स, इसको दूर में लिख लेते हैं, ये वाई है। अब फिर यहाँ क्या करना है, तो आर थ्री में लिखने के लिए ये इसको माइनस कर रहे हैं। अब यहाँ पे ऊपर ला सेम कॉपी कर दिए, नीचे में अगर माइनस करते हैं तो are to में करने के लिए are to minus, तो are to हम लोग देखेंगे वाई है। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, वाई माइनस वाई। नीचे में क्या लिखना है, आर थ्री में से आर वन, मतलब इसको इससे माइनस करना है, तो यहाँ पे वन माइनस वन हो जाएगा आर थ्री, यहाँ पे एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, और इसको भी इसमें माइनस करना है, तो यहाँ पे लिखेंगे z plus x plus two y minus y, ये मिल गया इतना। अब यहाँ पे देखेंगे इसको तो सेम कॉपी कर लिए, two x plus y plus z. अब यहाँ पे देखेंगे ये वन हो जाएगा, इसको माइनस करेंगे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा एक्स, यहाँ पे टू एक्स में, तो यहाँ पे कितना मिलेगा x plus y plus z मिलेगा। यहाँ पे कितना आ जाएगा ज़ीरो मिलेगा। फिर यहाँ पे देखेंगे ये तो वाई रहेगा ही, और यहाँ पे कितना हो जाएगा ये ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे एक वाई माइनस हो जाएगा, तो यहाँ क्या मिलेगा x plus y plus z मिलेगा, इतना मिलेगा। अब देखिए एक्स प्लस वाई जेड यहाँ पे, एक्स प्लस वाई जेड यहाँ पर भी है, तो हम यहाँ दोनों से कॉमन कर लेते हैं स्क्वायर, और यहाँ पे वन है तो कितना हो जाएगा क्यू हो जाएगा, तो two x y plus z का पावर यहाँ कितना लिख लिए क्यू लिख लिए, तो यहाँ क्या मिलेगा वन ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे एक्स मिलेगा, ये तो बाहर हो गया तो वन मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा, यहाँ पे वाई, यहाँ पे ज़ीरो और ये वन मिलेगा इतना। अब देखिए एक्सपेंड कर देते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे ये तो सेम लिख लिए two x plus y plus z का क्यू। अब यहाँ पे एक्सपेंड कर रहे हैं, वन को लिख लिए, तो अब यहाँ पे ये इसको इससे वन करेंगे, इसको इससे कितना करेंगे ज़ीरो, फिर यहाँ पे माइनस करेंगे, फिर मल्टीप्लाई कर देंगे, तो कितना मिलेगा two x plus y plus z का होल क्यू। देखिए प्रूफ करना था आपको, यहाँ पे ये मिल गया। तो वीडियो को अच्छे से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, तभी समझ में आएगा। तो आप अध्ययन केंद्र का जो ऐप है वो भी आ गया है, आप इंस्टॉल कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर पे, और वहाँ पर भी आप कोर्स पढ़ सकते हैं। और जितने से जितने हो यूट्यूब चैनल को आप शेयर करें अपने दोस्तों को साथ।